दोस्तों आज हम एक वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं Cat 320D2 excavator का Swing Drive एंड मोटर कैसे फिटिंग करते हैं स्टेप बाय स्टेप।
चल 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 चल। गाड़ी स्टार्ट कर।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि खरकाटे और आप देख रहे हैं mechanic Gyan Channel. दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। दोस्तों अगर आप mechanic Gyan Channel को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए। इससे क्या होगा दोस्तों, मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा तो नोटिफिकेशन के थ्रू आपको मिल जाया करेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, और आप लोगों को शॉर्ट वीडियो देखना पसंद है तो आप हमारे Facebook एंड इंस्टा पेज को फॉलो कर सकते हैं, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए ज़्यादा देरी न करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए Swing Drive के पास में चलते हैं और हम असेंबल करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें ऑयल सील प्लेट का ऑयल सील डालना है, ठीक है। तो आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं ये ऑयल सील प्लेट है। चलिए हम इसे पलटा देते हैं, उसके बाद में हम ऑयल सील डाल देते हैं। ऑयल सील प्लेट में ऑयल सील फिटिंग होने के बाद दोस्तों उसमें एक ओरिंग और लगेगी, जो देख सकते हैं आप स्क्रीन पे, ये ओरिंग फिटिंग कर देना है। अब क्या करना है दोस्तों, ऑयल सील प्लेट को पिनियन शाफ्ट में फिटिंग कर देना है। पहले ऑयल सील को फिटिंग करने से पहले आप बढ़िया से ऑयल लगा लेना है शाफ्ट के ऊपर, उसके बाद में फिटिंग करें तो आसानी से फिटिंग हो जाएगा। अब दोस्तों हाउसिंग के ऊपर हमें सबसे बड़ा बेरिंग डालना है जो कि नीचे में लगता है, और इसे हम दोस्तों एकदम सेंटर मिला लेते हैं। सेंटर मिलने के बाद में बेरिंग आसानी से फिटिंग हो जाएगा। अब चलिए हम हाउसिंग को पलटा लेते हैं। अब हमें दोनों बेरिंग के बीच में एक डिस्टेंस स्लू आता है जो कि दोनों बेरिंग का जो गैप है उसको मेंटेन करता है। वो डिस्टेंस स्लू लगाना है, उसके बाद में छोटा बेरिंग फिटिंग कर देना है। छोटा बेरिंग भी बहुत ही आसानी से फिटिंग हो जाता है, लेकिन आप इसे सेंटर मिलाकर फिट करेंगे तभी। तो अब बेरिंग फिटिंग हो चुका है। अब हमें लेथ मशीन पे पिनियन शाफ्ट को फिटिंग करना है।
अभी मजा आएगा ना।
उससे पहले छोटे बेरिंग के ऊपर उसी के साइज़ का ऐसा कोई कपलिंग देख ले, क्यों अभी मैं बाद में बताऊंगा आप लोगों को। उससे पहले चलिए अब हम एक काम करते हैं, सील प्लेट को हाउसिंग में फिटिंग करना है और छः बोल्ट को अच्छे से लगा करके टाइट कर देना। अब क्या करना है दोस्तों, हमें हाउसिंग के अंदर जो बेरिंग फिटिंग किए हैं उस पर हमें पिनियन शाफ्ट को कुछ इस प्रकार से फिटिंग करना है, और इसके बाद हमें प्रेस मशीन के ऊपर रख लेना है और छोटी बेरिंग के साइज़ का कोई ऐसा कपलिंग ढूंढ ले जो मैंने बताया था, उसके ऊपर रख के आप पलटा दें और उसके बाद में हमें पिनियन को प्रेस मशीन से हल्का हल्का दबा करके फिट कर देना है। और अगर आप अगर प्रेस मशीन के पास रहते हैं तो सावधानी रखें, क्योंकि प्रेस मशीन बहुत ही खतरनाक होता है। जब उसे टूटता है ना तो बहुत ही खतरनाक होता है, तो आप एकदम सेफ्टी से करें। और देख सकते हैं हमने सारा कुछ कंप्लीट करके ओके कर लिया है और डिवाइस अभी हमारे वर्कशॉप में लेकर आ गए हैं। अब चलिए हम आगे की फिटिंग करना स्टार्ट करते हैं। ये है रिंग गियर और ये सारा कुछ मटेरियल अभी फिटिंग करना है हमें स्विंग डिवाइस में। तो चलिए सबसे पहले तो हम रिंग गियर को फिटिंग कर लेते हैं। रिंग गियर को फिटिंग करने के लिए कुछ नहीं दोस्तों, हमें सिर्फ रिंग गियर के होल का सेंटर मिलाना है और उसके बाद दोस्तों हमें सारे जो बोल्ट हैं उसको अच्छे से टाइट कर लेना। थोड़ा सा वीडियो को स्किप कर देते हैं, हम आगे बढ़ते हैं, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो दोस्तों देख सकते हैं हमने सारे रिंग गियर के जो बोल्ट है उसको अच्छे से टाइट कर लिया है, एलन के बोल्ट को। और ये है प्लानिटरी कैरियर असेंबली। चलिए सबसे पहले हमें अब इसे फिटिंग करना है।
फिटिंग करने के लिए कुछ नहीं दोस्तों, हमें जो पिनियन शाफ्ट है, पिनियन शाफ्ट का जो ये मीनिंग मैच करना है और ऊपर साइड से जो रिंग गियर का है वो मीनिंग को मैच कर लेना है, डायरेक्ट ऑटोमेटिक फिटिंग हो जाएगा। हमें बस सेंटर मिला करके रखना है। अब क्या करना है दोस्तों, जो पिनियन शाफ्ट है, पिनियन शाफ्ट के ऊपर एक लॉक लगेगा। चलिए उस लॉक को हम लगा लेते हैं। उसके बाद दोस्तों हमें थ्रस्ट वाशर को डाल देना है। ये है थ्रस्ट वाशर, इसे हम इसके अंदर में फिटिंग कर देना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों हमें सन गियर फिटिंग, ये रहा सन गियर और सन गियर में देख सकते हैं एक साइड से पतला मीनिंग है, दूसरी साइड से मोटी मीनिंग है। तो जो मोटी मीनिंग है दोस्तों वो जाएगा प्लानेटरी असेंबली में नीचे साइड में, और ये भाग जो है पतली वाली ऊपर साइड में आएगा, ठीक है। तो चलिए हम एक काम करते हैं, प्लानेटरी को असेंबल कर लेते हैं, क्योंकि इसका जो थ्रस्ट वाशर वो टूट गया था तो हमने नया मंगवा लिया था। अब हमें अब इसे असेंबल करना है। असेंबल करने के लिए दोस्तों सबसे पहले हमें क्या करना है, सन गियर है, सन गियर के ऊपर कैरियर को रखना है, कैरियर का मीनिंग मिला देना है, उसके बाद में उसके ऊपर लॉक लगा देना है। और उसके बाद दोस्तों हमें कैरियर गियर को फिटिंग करना है। उससे पहले हमें दोस्तों बेरिंग फिट करना होगा ये तीनों पिन के ऊपर, उसके बाद में हमें गियर, ओके। लेकिन उससे पहले हमें थ्रस्ट वाशर को फिटिंग करना होगा। तो चलिए हम थोड़ा सा क्लीन कर लेते हैं और एक एक थ्रस्ट वाशर को डाल देते हैं, क्योंकि इसका एक थ्रस्ट वाशर टूट गया था इसलिए हमने इसको ओपन किया था और एक थ्रस्ट वाशर हमने नया डाल दिया। उसके बाद देख सकते हैं ये नीडल रोलर बेरिंग है, तीनों तीनों पिन में एक एक डाल देना है। और उसके बाद दोस्तों हमें प्लानेटरी गियर का लॉकिंग प्लेट हमें टाइट करना होगा, जो कि चलिए हम आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं इस साइड में ये प्लानेटरी लॉकिंग प्लेट है, इसे कुछ इस प्रकार से तीनों पिन के ऊपर लगाना है। और उसके बाद दोस्तों एक एक स्क्रू है जो कि टेपर स्क्रू है, देख सकते हैं, ये स्क्रू को अच्छे से टाइट कर लेना है। तो ये जो प्लानेटरी कैरियर असेंबल हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम इस Swing Drive में हमें फिट करना है। फिटिंग कुछ इस प्रकार से करना है, पहले जैसा कैरियर हमने फिटिंग किया था पहले वाला, कुछ उसी प्रकार से ये भी फिटिंग हो जाएगा। बस आपको हल्का हल्का गियर को घुमाना है, ऑटोमेटिक ये फिटिंग हो जाएगा। अब दोस्तों इसके ऊपर फिर से हमें एक थ्रस्ट वाशर डालना है। तो देख सकते हैं ये रहा थ्रस्ट वाशर। अब इसके ऊपर हमें सन गियर को फिटिंग करना है। सन गियर देख सकते हैं ये छोटा प्लानेटरी का छोटा सन गियर है, कुछ इस प्रकार से फिटिंग करना है। अब देख सकते हैं ये फाइनल हमने डिवाइस को कंप्लीट कर लिया है। अब दोस्तों हमें swing motor को फिटिंग करना है इसके ऊपर, लेकिन उससे पहले अगर आप इसमें ऑयल डालना चाहते हैं तो आप छः लीटर ऑयल डाल सकते हैं एस आई फिफ्टी, ठीक है। अब हम फिलहाल अभी ऑयल नहीं डालेंगे इसमें, हम सीधा इसको डायरेक्ट असेंबल कर लेंगे, मशीन में फिट करेंगे, उसके बाद में ही इसमें ऑयल डालेंगे। अब चलिए हमारा जो डिवाइस कंप्लीट हो गया है तो थोड़ा सा हम इसको घुमा फिरा करके देख लेते हैं। तो हमने देखा इसमें ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, अभी बढ़िया एकदम बिल्कुल फ्री घूम रहा है। और दोस्तों आप अगर ये बिट बॉक्स लेना चाहते हैं, आप जो स्क्रीन पे देख पा रहे हैं ये है टापरिया का, और इसमें छोटा गोटी का सेट और स्क्रू का सेट मिल जाता है। बहुत ही शानदार बीट बॉक्स है और बहुत ही एग्रेसिव प्राइस पे आया हुआ है। हमने इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।
अगर आप भी इस बीट बॉक्स को परचेस करना चाहते हैं तो लिंक पे जाके क्लिक कीजिए और डायरेक्ट आप ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। तो चलिए अब हम swing motor को फिटिंग कर देते हैं। swing motor फिटिंग करने के लिए कुछ नहीं दोस्तों, हमें एकदम सेंटर टू सेंटर रखना है और जो हमने सन गियर नीचे लगाया था और जो swing motor का जो सॉफ्ट है उसकी मीनिंग को मैच करना है। लेकिन हमें swing motor का किस पोजीशन पे रखना है वो पोजीशन आप पहले सिलेक्ट कर लें, उसके बाद में सेंटर मैच कर लें और उसके बाद में दोस्तों आपको हल्का सा दोनों साइड में घुमाना है और ऑटोमेटिक swing motor फिटिंग हो जाएगा। फिटिंग करना बहुत ही आसान है। और दोस्तों मैं बोलना चाह रहा था कि अभी mechanic gyan ऐप जो कि मैंने अपडेट किया था, लेकिन प्ले स्टोर पे वो पब्लिश नहीं हुआ है, वो काफ़ी समय लग रहा है उसको, तो आप थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि आपका ऐप ओपन नहीं हो रहा है, mechanic gyan ऐप ओपन नहीं हो रहा है। तो दोस्तों थोड़ा सा वेट करना होगा, बहुत ही जल्दी वो प्ले स्टोर पे पब्लिश हो जाएगा। सो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने swing motor को फिटिंग कर दिया है। अब दोस्तों हमें क्या करना होगा, swing motor का जो एलन की बोल्ट लगता है इसमें एलन की बोल्ट के होल को मिलाना है और सारे बोल्ट को लगाकर अच्छे से टाइट कर लेना है। अभी हमने दोस्तों इस swing motor के सारे बोल्टों को अच्छे से टाइट नहीं किया है, हम जब इसको मशीन में फिट करेंगे तभी अच्छे से इसे टाइट कर पाएंगे। और दोस्तों हमने पिछला वीडियो अपलोड कर दिया था, उसको अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो देख लीजिए जा कर के। उसमें हमने बताया दोस्तों पंप और इंजन का टाइमिंग कैसा सेट करते हैं और उसके बाद में हमने बताया है पंप एडवांस रिटायर कैसा कर सकते हैं Kirloskar H A six nine four engine का। अगर उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप जाकर देख लीजिए। और ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना। हम फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ में मिलते हैं।